नमस्कार दोस्तो प्रकाश गाबा फिर आपके सामने और निफ्टी बारा हजार की तरफ एक थोड़ा प्रॉफिट दिखा उनको प्रॉफिट बॉकिंग हुआ तेरा दिन का एक अप्मू है इस अप्मू में कुछ बारा सो बत्तीस पॉइंट चला गया प्रॉफिट बेखा है इस भी हो चुकांट। तो अब तक ट्रेंड़ इंटेक्ट है अगर बारा हज़ार पार कर लेता है तो बारा हजार दोसोई जासकता है पॉसीब्ल है ट्रेंड तो स्ट्रॉंग है लेकिन मैं कहूं गा थोड़ा यां पर अगर सुस्ती होती है यां पर थोड़ा रुकता है तो अच्छी बात है, वो मार्केट के लिए अच्छा है, होता है नहीं होता है तो बाद में पता बढ़ेगा हमको तो सिर्फ पॉइंट्स चाहिए कहा खरीदे और कहा बेचे, वो जरूरी है, लेकिन मुझे लगता है 11,775 बहुत कुरूशल सपोर्ट है, जब तक उसके उपर है, तब तक ठीक है, निफ्टी इंटर्नल देखें, निफ्टी इंटर्नल का हाल के है, वो भी वैसा ही लगता है, 11,790 के आस्वास वहां पर लगता है मुझे, एक स्ट्रॉंग सपोर्ट जोन है, और फिला तो ठीक ही नजर आता है, यह जो सर्कल मैंने मार्क की है, अगर यहां पर मार्केट खुलता है और उपर जाता है तो शायद बाइंग बनती है, लेकिन यह लेवल्स ब्रेक हो जाते है, तो चाहिए थोड़ी गिरावट आ सकती है, हो सकता है, लोग लेवल्स शायद यहां पर भी देखने को मिले, लेकिन होगा नहीं होगा, हमको तो सर्फ पॉइंट से एक काँ खरीज, एक काँ बेशन, निफ्टी बैंक, देखें, निफ्टी बैंक का हाल क्या है, अब तक तो चोवी सदार दोसों का जो टागेट था, वो अच्छी हो चुका, आज का हाई कुछ तरह से चोवी सदार 190 था, तो ट्रेंड के का तुछ रेंगत एक कुई पर कॉंपर माइस हँओ, इंटर्नल लेखनें म graph का आञें इंटर्नल का हाल की अधि आधिनेंक की यहां ही है derived हजिए शोल्डर हो सकता है। पर उपर खुलता है कहीं पर ब्रेक हुए आता है तो थोड़ी गिरावट आ सकती है चाहिए तेज उदर का जोन भी देखने को मिले यह possibility है क्योंकि एक head and shoulder को respect देना चाहिए तेकि अब बना तो नहीं है अगर कल बनेगा तो होगा तो shot करेंगे वरना नहीं करेंगे simple अब तक point ही चाहिए कहां खरीदे कहां पे चाहिए भाव प्रगवान है